फेमस रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 13 को अब करीब एक महीना बचा है तीन महीनों का सफर ये प्रतिभागी तै कर चुके हैं और अब एक महीने करीब इन्हें बिग बॉस के घर में रहना है एक महीने है इनके पास अपनी परसनेलिटी को बहतरीन बनाने के लिए एक महीने है इनके पास जो प्लाइटफॉर्म इन्हें मिला है इसका पाइदा उठाने के लिए और फिलहाल सिधार्थ शुकला और आसीम रियास पर इस खास रिपोर्ट में हम आप से चर्चा करेंगे आसीम रियास जिनको शुरुवाती हफ्तों में देखकर ये कहपाना भी मुश्किल हो रहा था कि वो एक महीना शो में टिक पाएंगे वो फिलहाल सिधार्थ शुकला के सबसे बड़े कॉंपेटीटर बन चुके हैं वो फिलहाल सिधार्थ शुकला को कड़ी टकर देते हुए नजर आ रहे हैं और इन सब के बीच में सिधार्थ शुकला और आसीम रियास ये दोनों ही बहतरीन तरीके से अपने आपको शो में आगे लेकर जा रही है फिलाल आपको बता दे आसीम और सिधार्थ को लेकर सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि इन दोनों ने सपोर्ट के मामले में बीते बारा सीजन्स के रिकॉर्ड तोड़ दिये है जी हाँ आज तक बिग बॉस के इतिहास में किसी भी सेलेब्रिटी को इतना सपोर्ट नहीं किया गया जितना आसीम और सिधार्थ शुकला को किया जा रहा है जिस तरह से आसीम के भाई जब घर में आए लोगों ने उसका कमपारिजन किया दिपिका ककड और उनके पती की मीटिंग के साथ वहीं अब विकास गुपता ने सिधार्थ शुकला के लिए काफी कुछ किया है दरसल विकास गुपता ने जब उनकी ममी घर में आई थी बिग बॉस सीजन 11 के दौरान उसके वीडियो को सिधार्थ शुकला की ममी वाले वीडियो के साथ मिला दिया है और उसका एक बहुत खूपसूरत सा छोटा सा क्लिप अपने इंस्ट्राग्राम एकाउंट पर शेयर किया है जिसके साथ वो कैप्शन में लिखते हैं खुले तोर पर सपोर्ट कर रही है विकास गुपता सिधार्थ शुकला को अपने फैंस से उन्होंने कहा है कि सिधार्थ को प्यार दे सिधार्थ को वोट करे और यहां आसिम रियास के लिए खुब वोटिंग अपील कर रही है हीना खान तो फिलाल इन दोनों की जिन्दकी जिस तरह से बदल रही है बिग बॉस के घर में वो काबिले तारीफ है नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेगा की रिपोर्ट